हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? ये देखिए फूंगा फूंगा भटूरा मैंने बनाया है और ये मार्केट से भी अच्छा बना हुआ है। घर का भटूरा है, घर में इतना फूंगा भटूरा मार्केट जैसा बन जाता है तो बच्चे बड़े सभी को पसंद आता है इस तरह का भटूरा। जैसे मार्केट में मिलता है सेम वैसे ही भटूरा मैंने बनाया है। और ये देखिए इतना सॉफ्ट स्पंजी भटूरा बना हुआ है, ठंडा होने के बाद भी देखिए ये कैसे एकदम सॉफ्ट है स्पंजी। तो इसकी रेसिपी मैं आपको बताऊंगी क्योंकि सभी को फूंगे भटूरे पसंद है। तो इसके लिए मैंने देखिए एक चंगनी लिया हुआ है, इसमें मैंने डेढ़ कटोरी मैदा लिया हुआ है। किसी भी कटोरी से आप डेढ़ कटोरी मैदा ले लीजिए और उसी कटोरी से सूजी का चार भाग में से एक भाग मैंने सूजी डाला हुआ है। हम्म, और इसको भी छान लिया है। फिर मैंने देखिए आधा चम्मच सोडा, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डाला बराबर क्वांटिटी में, और स्वाद के अनुसार आधा चम्मच नमक और एक चम्मच मैंने चीनी डाला हुआ फॉर्मे के लिए। और फिर इसको सबको मैंने मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद मैंने ली दही, दस रुपए की जो पैकेट दही की नहीं आती मार्केट में, उसी से मैंने दही डाला हुआ, आधी कटोरी दही और दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। ये सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। इससे भटूरा बहुत अच्छा बनेगा। मिक्स करने के बाद इसको थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आप सॉफ्ट डो बनाइएगा, एकदम टाइट नहीं, सॉफ्ट डो भटूरे का एकदम। ये देखिए सॉफ्ट डो बन के रेडी हो गया है। अब इसको मैं रख दूंगी एक घंटे के लिए, ढक के आप रख दीजिए। एक घंटे बाद मैं इसको खोलती हूँ। फिर इसको हाथ से खूब मसलना है। जितना आप इसको हाथ से मसलेंगे भटूरा उतना ही फूंगा और स्पंजी सॉफ्ट बनेगा। फिर इसकी लोई में काट लेती हूँ, बराबर बराबर लोई में काट के रख लेती हूँ। जितना बड़ा भटूरा बनाना हो आपको हिसाब से लोई बना के रख लिया है। फ्रेंड, आप मेरे चैनल को अगर देखते हैं अच्छा लगता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक कमेंट करिए, ताकि मैं जो भी रेसिपी बनाती हूँ आप तक पहुँच सके। फिर देखिए एक लोई लेके मैं इसको बेल लेती हूँ। हल्के हाथ से बेलना है और ये उठाने पे सिकुड़ जाता है, छोटा हो जाता है। इसको हल्के हाथ से बेलिएगा, बहुत रगड़ के नहीं। फिर घी देखिए मैंने एकदम फुंग फ्लेम, जब घी हो अच्छे से घी हो जाए और फुंग आँच पे इसको भटूरा डालिएगा तो ये अच्छे से फूंग के छन जाएगा। ये देखिए फूंग गया ना अच्छे से। जब घी गर्म होगा और फुंग फ्लेम पे भटूरे की पूड़ी डालिएगा तो ये अच्छे से इसी तरह फूंगा फूंगा निकलेगा। ये देखिए ये भटूरा बन गया है। आप भी बनाइए, देखिए आप भी ट्राई करिए ऐसे भटूरा बनाना। मैं ऐसे ही बनाती हूँ हमेशा और अच्छे लगते हैं सबको। आप भी बनाइए इसी तरह भटूरे और बताइए कि मेरा ये भटूरा की रेसिपी जो मैंने बताया है सही बना है कि नहीं कमेंट में।